अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज जो एक्सरसाइज हम कर रहे हैं ये प्रीवियस एक्सरसाइज की कंटिन्यूटी है 2.10 एक्सरसाइज की। लास्ट एक्सरसाइज जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने इसके तीन क्वेश्चंस किए थे। आज हम फर्दर तीन क्वेश्चंस करेंगे और उसके साथ ही हमारा सेकंड चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन की स्टेटमेंट सुन लेते हैं। उसने कहा a box with a square base, ठीक है। अब ये याद रखिएगा स्क्वायर बेस है इसकी और ये बॉक्स है, बॉक्स का मतलब थ्री डी है। एंड ओपन टॉप, इसकी टॉप नहीं है, टॉप ओपन है। Is is to have a volume of four cubic decimetre, find the dimensions of the box which will require the least material. Least का मतलब मिनिमा की बात वो कर रहा है, ठीक है। वो कह रहा था आपने डायमेंशन इस तरह से बतानी है इसकी कि हमारा जो लीस्ट मटेरियल है इस बॉक्स के ऊपर लगे, ठीक है। तो अब हम करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि बॉक्स हमारे पास है क्या। तो आपको पता है ये ज़रा अब हम पहले ये थ्री डी सा बॉक्स बना लेते हैं। ये आ गया बॉक्स, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिएगा, बॉक्स के अंदर चार साइड्स हैं। एक तो ये जो फ्रंट पे आपको नज़र आ रही है, एक ये साइड पे नज़र आ रही है और बाकी की ये दो साइड्स। चार साइड्स बन गई, चारों प्लेन है। एक ही नीचे बेसमेंट है आपको नज़र आ रही है। इसका टॉप नहीं है क्योंकि उसने क्या टॉप जो है वो हमने रिमूव कर दिया है, टॉप नहीं है, ठीक है, ओपन टॉप है। सबसे पहले और एक चीज़ ये हो गई। दूसरा ये जहन में रखिएगा कि आपके पास ये जो बॉक्स है ना, इसमें लेंथ, लेंथ और विड्थ ये सेम होगी, लेकिन हाइट का हमें नहीं पता, ठीक है, क्योंकि बॉक्स की आपके पास जो हाइट है वो हो सकता है वो ज़्यादा हो। तो हम क्या करेंगे, हम लेंथ लेट करेंगे, लेट लेंथ और विड्थ एक्स ले लेते हैं और हाइट जो है उसकी हम वाई ले लेते हैं। पिछली वीडियोस में आपने देखा होगा मैंने एक स्टेटमेंट की सूरत में लिखा था, आप वैसे लिख लें या आपका दिल करे तो आप सिंपल इसी तरह भी मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। अब पहली बात, उसने वॉल्यूम हमें दिया है फोर, फोर दिया ना। वॉल्यूम हमारे पास एक्चुअली क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब होता है लेंथ विड्थ एंड हाइट। तो लेंथ विड्थ और हाइट मतलब एक्स स्क्वायर वाई, और उसने कहा वॉल्यूम आपके पास फोर के इक्वल है। इसमें से वाई की वैल्यू निकाल लेंगे तो फोर ओवर एक्स स्क्वायर आ गई। ये आप हर दफ़ा करते हैं, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियो देखी हो तो आपको अंदाज़ा होगा हम वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एरिया, एरिया की उसने बात की है ना। अब एरिया क्या होगा इसमें, एरिया होगा ये साइड्स वाली चारों साइड और जो नीचे आपके पास बेसमेंट है, ये सबको हम ऐड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे एरिया ऑफ बेस। बेस का एरिया हमारे पास होगा लेंथ इंटू विड्थ, क्योंकि इसमें हाइट तो है नहीं है तो वो एक्स स्क्वायर आ गया। अब एरिया ऑफ वन साइड वो होगा लेंथ इंटू हाइट, ठीक है, क्योंकि हाइट इसमें आ गई ना, लेंथ इंटू हाइट आ गई, तो ये हमारे पास आ जाएगा एक्स वाई। अगर ये वन साइड है तो फिर एरिया ऑफ फोर साइड्स क्या हो जाएगा, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दें। समझ आ गई? फोर साइड क्यों लिया? क्योंकि एक, दो, तीन, चार, ये चार साइड्स हैं ना इसकी, एक, दो, तीन, चार, और जो आपके पास बेस है उसमें हाइट तो है नहीं है, तो बेस का हमने अलग लिया। अब अगर हम सम करें इनका तो सम क्या होगा? बेस का एरिया और जो आपके पास साइड्स थी उनके एरिया को हम सम कर देंगे। इसमें हम y की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा four x four over x square, तो ये स्क्वायर कट जाएगा, हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस और ये बनेगा सिक्सटीन एक्स माइनस वन। ठीक है, अब हमने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, उसके लिए फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट लगाते हैं। ये हमारे पास s का फर्स्ट डेरिवेटिव ले लेंगे, एक्स स्क्वायर हमारे पास टू एक्स आ जाएगा plus sixteen as it is आ जाएगा, इस पर पावर फॉर्मूला लगेगा तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा two x minus sixteen x minus two. अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट डेरिवेटिव को ज़ीरो पुट कर देंगे। ठीक है, फर्स्ट डेरिवेटिव को ज़ीरो पुट करेंगे तो two x minus sixteen x minus two is equals to zero ये आ जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं two x sixteen over x square is equals to zero. अब हम इसका एलसीएम लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा two x minus sixteen is equals to zero. ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा, बल्कि क्यूब आएगा मल्टीप्लाई होगा तो। ठीक है, ये हमारे पास आ गया। एक्स स्क्वायर को दूसरी साइड पे ले जाए, ख़त्म हो गया। ठीक है, अब हम निकालेंगे इसमें से एक्स की वैल्यू। हमारे पास जो टर्म आई थी वो बचेगी two x cube minus sixteen is equals to zero और टू एक्स क्यूब आ जाएगा सिक्सटीन, एक्स क्यूब आ जाएगा sixteen by two which is equals to eight आ जाएगा। तो एक्स हमारे पास क्या आ जाएगा, डिवाइड करेंगे, सॉरी हाँ बिल्कुल ठीक है, एक्स एट आ गया तो क्यूब है, क्यूब रूट लेंगे तो हमारे पास एक्स आ जाएगा टू। अब आप कहेंगे एक्स की तीन वैल्यूज़ आ रही हैं, हमने तीन क्या करनी है, साइड तो एक ही है ना हमारे पास एक्स, तो एक्स हमारे पास आ गया। अच्छा, अब आप लेंथ, विड्थ और हाइट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमारे पास लेंथ क्या थी और विड्थ जो थी वो एक्स थी which is equals to two. ठीक है, अब हमने हाइट फाइंड आउट करनी है तो हम लिखेंगे as y is equals to four over x square, तो y आ जाएगा four by four which is equals to one. तो विड्थ हमारे पास क्या आ गई, वन। अब ये आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हाइट और विड्थ जो है ये सेम नहीं है, लेंथ, विड्थ और हाइट, ये सॉरी ये विड्थ तो नहीं है, ये हाइट थी, ये तीनों जो हैं ये सेम नहीं है, लेंथ और विड्थ सेम है, हाइट हमारे पास डिफरेंट आएगी। अब हमने इसका मैक्सिमम मिनिमम निकालना है, तो जो हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव था वो हमारे पास था two x minus sixteen x minus two, इसका अब हमने सेकंड डेरिवेटिव निकालना है। ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव हम कैसे निकालेंगे इसका, सेकंड डेरिवेटिव के लिए हम करेंगे कि ये हमारे पास x है, ये वन हो जाएगा, टू एज इट इज़ आ गया, सिक्सटीन एज इट इज़ रहेगा, इस पर पावर फॉर्मूला लगेगा माइनस टू और ये माइनस थ्री हो जाएगा। तो ये जब इसका सेकंड डेरिवेटिव लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा टू माइनस थर्टी टू आ जाएगा सिक्सटीन इंटू टू, ठीक है। और ये जो माइनस है इस माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस हो जाएगा, तो आ जाएगा थर्टी टू एक्स की पावर माइनस थ्री। अब सेकंड डेरिवेटिव में चूँकि एक्स एग्जिस्ट कर रहा है तो पहले तो मैं इसको लिख लेती हूँ thirty two over x cube. अब हम इसमें एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। एक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा two plus thirty two divided by x हमारे पास क्या आया था टू, टू का क्यूब। तो ये हमारे पास क्या चीज़ बन जाएगी, जब आप इसको टोटल पूरा सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा six, which is positive greater than zero, ठीक है। मैंने इसलिए आपको नहीं बताया, आप कैलकुलेटर से निकाल सकते हैं। दूसरा हमारा कंसर्न साइन से था, पॉजिटिव साइन आ रहा है तो ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है। और अब इसके बाद हम क्या लाइन लिखेंगे, इसमें हम लिखेंगे hence surface area of the box will be minimum when x is equals to two, ठीक है। जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चंस में ये लाइन लिखी थी, अब ये लाइन आपने यहाँ पे लिख देनी, मैं रिपीट कर देती हूँ। Hence surface area of the box will be minimum when x is equals to two. इसके साथ ही हम करते हैं अपना next question start. Question number 11 और 12 थोड़े से डिफरेंट हैं करने के लिए, क्योंकि 11 और 12 भी इसमें इंक्लूड हैं। थोड़ा ये समझने वाले क्वेश्चन है, ये बाकी क्वेश्चन से थोड़े से डिफरेंट हैं। क्वेश्चन की स्टेटमेंट देख लें, उसने कहा find the point on the curve. ये कर्व है, ठीक है, आपने इस पर एक पॉइंट फाइंड आउट करना है। ये कर्व के हो सकता है बाहर हो, ये इनसाइड हो, हमें नहीं पता इस पॉइंट का। वो कहता है कि इसके क्लोजेस्ट पॉइंट होना चाहिए। ये पॉइंट जहाँ पे भी लाई करता है ना, उसके क्लोजेस्ट पॉइंट कर्व का आपने फाइंड आउट करना है, ठीक है। हमने वो चीज़ फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे कि हमें पता है कर्व की वैल्यू x square minus one है। हम सपोज कर लेते हैं कि वो जो हमारे रिक्वायर हैं पॉइंट एक्स वाई हैं, लेट कर लेते हैं the require points be x and y, ठीक है। अच्छा, अब जो एक्स और वाई हैं उसका डिस्टेंस उसने कहा इससे क्लोजेस्ट होना चाहिए, तो हम इसका डिस्टेंस फाइंड आउट कर लेते हैं। डिस्टेंस फार्मूला हमारे पास क्या होता है, वो होता है x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक हो गया। इसमें हम वैल्यूज़ पुट करेंगे। ए पॉइंट इसको ले लेते हैं, बी पॉइंट ये लेते हैं, मतलब ये एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है हमारे पास, ठीक है। तो जब हम वैल्यूज़ पुट करेंगे तो ये हमारे पास क्या आएगा। अच्छा, एक और चीज़ आपको पता है डिस्टेंस फॉर्मूले में ये अगर आगे पीछे भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इनको एक्स वन वाई वन रख सकते हैं, आप इनको एक्स टू वाई टू रख सकते हैं, दोनों में से आप किसी को भी रख सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो जब आप पुट करेंगे तो एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर बन जाएगा, वाई प्लस वन का स्क्वायर बन जाएगा। मैंने क्या किया है, मैंने एक्स वन वाई वन इनको रखा है, एक्स टू वाई टू इनको रखा है। आप आगे पीछे भी कर लें, नो प्रॉब्लम, क्योंकि स्क्वायर है, साइन से फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये हमारे पास डिस्टेंस आ गया, बोथ साइड पे स्क्वायर ले लेते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा x minus three square plus y plus one का स्क्वायर। ये हमारे पास डिस्टेंस आ गया।
हमने क्या करना है, यही एक्स वाई फाइंड आउट करने हैं ना, तो पहले हम इनका ये स्क्वायर ओपन कर देंगे तो आ जाएगा a square b square minus two a b, a square b square और ये आ जाएगा प्लस टू ए बी। तो ये हमारे पास बन जाएगा x square plus y square, तो ये बन जाएगा x square plus y square plus two y minus six x nine और ये टेन। अच्छा, अब आपको ये भी पता होगा कि जब हम इक्वेशन बनाते हैं हमें एक वेरिएबल में चाहिए, तो हमारे पास y की वैल्यू उसने क्वेश्चन में गिवन दी हुई है तो हम इसमें पुट कर लेते हैं। तो डी स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा। आप बेशक आपका दिल करे आप स्टेप में आके पुट कर लें, या अगर आप आसानी के लिए करना चाहें तो आप y की वैल्यू यहीं पे पुट कर दें और सिंप्लीफाई हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको बल्कि इसी में पुट करके दिखा देती हूँ। इसमें भी पुट कर लेंगे तो मैं आपको बता दूँ ये बनेगा क्या हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस वन का square plus two x square minus one minus six x plus ten. ठीक है, यहाँ पे भी ये बनेगा। अगर आपका दिल है तो इतना पार्ट आप रहने दें, आप इसके अंदर वाई में वैल्यू पुट करेंगे बल्कि ये आसान काम हो जाएगा। X square minus one plus one का स्क्वायर, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगी तो हमारे पास डी स्क्वायर आ जाएगा। इस पे सिर्फ अब आपको स्क्वायर ओपन करना पड़ेगा, वो आ जाएगा minus six x plus x की पावर फोर, तो ये हमारे पास बन जाएगा एक्स की पावर फोर, ठीक है, और प्लस एक्स की power square minus six x plus nine, ये हमारे पास बनेगा। ये आ गया डी स्क्वायर। अच्छा, ये जो डी स्क्वायर है ना, इसको आपने डी स्क्वायर को ऐसे लेना है जैसे आपके पास फंक्शन नहीं होता वाई जी जिनके आप या एस या एरिया ए, ठीक है, उस डी को आपने उस तरह से लेना है। अच्छा, अब हमने क्या करना है, इक्वेशन तो बन गई, अब इसका लेते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव। ठीक है, तो डी स्क्वायर का हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, आप ये समझ लें, ये डी को खामखा इंक्लूड नहीं हमने बीच में करना, तो ये हमारे पास बन जाएगा four x cube plus two x minus six. ठीक है, अब हमने इस फर्स्ट डेरिवेटिव को क्या करना है, ज़ीरो पुट करना है सो that हमारे पास एक्स की वैल्यूज़ आ सकें। पुट करेंगे d over d x d square को हम ज़ीरो, तो ये आ जाएगा four x cube two x minus six is equals to zero. देखने में टू कॉमन लग रहा है तो two x cube plus x minus three is equals to zero, ये हमारे पास टर्म आ गई। अब हम क्या काम करेंगे, अब हम इसका मिड टर्म ब्रेक कर लें, ठीक है, या आप इसको एज it is भी रहने दें तो ऐसे भी चल जाएगा। अब हमने जी इसका मिड टर्म ब्रेक देखते हैं तो वो तो कोई समझ नहीं फ़िलहाल आ रही। हम इसमें क्या करते हैं, हम सिंथेटिक डिवीजन लगाते हैं क्योंकि क्यूब वाली इक्वेशन है, सिंथेटिक डिवीजन लगाते हैं और इसमें से हम वैल्यूज़ फाइंड आउट करते हैं।
तो क्यूब है तो इसके सिंथेटिक डिवीजन हम करते हैं। सिंथेटिक डिवीजन का तरीकाकार आपको पता है कि क्या होता है कि जितने भी कोफिशिएंट है वो आप लिखते हैं। पहले इसको पोलिनोमियल में आपने कन्वर्ट करना होता है। पोलिनोमियल मतलब x cube, x square, x और फिर कांस्टेंट की वैल्यू। यहाँ पे एक्स क्यूब की वैल्यू आपके पास टू है, चूँकि एक्स स्क्वायर की वैल्यू नहीं है तो उसकी जगह पे ज़ीरो लगाएंगे। एक्स की वैल्यू वन है तो आपके पास वन आ जाएगा, कांस्टेंट माइनस थ्री। अब आपने ये हिट एंड ट्रायल मेथड होता है, आपने एक्स की वैल्यू वन से पहले यहाँ से वन से स्टार्ट करेंगे, one minus one two minus two, जिसके साथ आपका यहाँ पे आंसर ज़ीरो आ गया, मतलब वो एक फैक्टर है। तो मैं वैसे ही वन से स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है, वन माइनस वन इस तरह से हम देखेंगे। अच्छा जी, तरीकाकार ये होता है जो फर्स्ट वैल्यू होती है ना आपके पास, वो आपके पास एज इट इज़ नीचे आती है, ठीक है। तो ये तो आपके पास आ गया टू। अगली वैल्यू क्या होती है, आपने इसको इस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना है और फिर यहाँ पे लिखना होता है। तो टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू, इनको ऐड कर लें तो टू ही आ गया। फिर आपने टू को दोबारा इससे मल्टीप्लाई करना है तो टू, टू और वन थ्री आ गया। फिर थ्री को आपने वन से मल्टीप्लाई करना है और यहाँ पे लिखना है थ्री, तो ये ज़ीरो बन गया, ठीक है। तो इसका मतलब होता है एक्स की एक वैल्यू आपके पास ये आ गई, x is equals to one, x minus one is equals to zero, इस तरह लिख लें या ये लिख लें, एक एक्स की वैल्यू आ गई। जो रिमेनिंग टर्म्स बनती है ना, कांस्टेंट एक्स और एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट आते हैं, तो ये हमारे पास बन जाएगा two x square plus two x plus three is equals to zero. अब ये भी है, इसकी आप फैक्टराइजेशन करेंगे तो वो आपसे नहीं होगी। आप जब इस पर क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाएंगे तो इमेजिनरी टर्म आएंगी, क्योंकि ये हमारे पास कर्व है, पॉइंट्स हैं, एक रियल लाइफ प्रॉब्लम होती है ये, तो इसमें आपके पास जो कोई पॉइंट्स हैं वो इमेजिनरी नहीं आ सकते, वो आपके पास पॉजिटिव नेगेटिव हो सकते हैं लेकिन इमेजिनरी नहीं आ सकते। यहाँ पे आप लिखेंगे since its roots are imaginary hence we will neglect it, यहाँ पे आपने ये लाइन लिख देनी है, hence imaginary so we will neglect it, ये लाइन हमने यहाँ पे लिख दी, ठीक है। अब हमारे पास हमारी x की रिक्वायर वैल्यू आ गई है। हम अब इससे नेक्स्ट क्या काम करेंगे, अपना सेकंड डेरिवेटिव लेंगे। तो फर्स्ट डेरिवेटिव हमारे पास क्या था, फर्स्ट हमारे पास था, एक मिनट, ये हमारे पास है four x cube plus two x minus six. अब इसका सेकंड डेरिवेटिव लेंगे, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, twelve x square plus two. अब इसमें हम x की जगह पे वैल्यू पुट कर देंगे, ट्वेल्व एक्स की जगह हमारे पास वन आ गया प्लस टू, तो ये आ जाएगा आपके पास फोर्टीन आ गया, which is greater than zero. तो ये हम क्या लाइन लिखेंगे, hence distance between two points is minimum when x is equals to one, ठीक है। ये लाइन यहाँ पे आपने लिखनी है, hence distance between two points is minimum when x is equals to one. ठीक है, अब ये x की वैल्यू जो है वो हम कर्व में पुट करेंगे। कर्व हमारे पास क्या था, x square minus one, value put कर देंगे वन स्क्वायर माइनस वन यानी कि ज़ीरो। सो रिक्वायर पॉइंट इज़, हमें x और y की वैल्यू चाहिए थी तो वो पॉइंट हमारे पास क्या आ जाएगा, वन और ज़ीरो। ये वो पॉइंट है, कर्व का वो पॉइंट है जिसका गिवन पॉइंट से क्लोजेस्ट डिस्टेंस है। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 12 है। क्वेश्चन नंबर 12 की भी सेम उसी तरह से स्टेटमेंट है। Find the point on the curve that is closest to the point 18 and 1। अब इसमें सिर्फ पॉइंट चेंज है और हमारे पास जो है वो कर्व जो है वो भी वही सेम है, सिर्फ पॉइंट उसने चेंज किया है। तो मेथड एग्जैक्टली वही रहेगा। हम लेट कर लेंगे, let the require points are x and y. ठीक है, अच्छा जी, अब साथ लिखेंगे it's distance from 18 1 is, distance calculate करेंगे। डिस्टेंस फार्मूला मैंने आपको भी बता दिया है, जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे तो कुछ आपके पास ये इस तरह से आ जाएगा। ठीक है, अच्छा जी, सेम उसी तरह हम डी स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, तो पहले डी स्क्वायर आ जाएगा एक्स माइनस एटीन का square plus y minus one का स्क्वायर। इस वाई की जगह वही वैल्यू पुट करेंगे जो क्वेश्चन में गिवन है, तो डी स्क्वायर आ जाएगा एक्स माइनस एटीन का स्क्वायर। क्वेश्चन में वाई की वैल्यू क्या गिवन है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो x square plus one minus one का स्क्वायर आ जाएगा, तो डी स्क्वायर आ जाएगा। अब हम इसका वो ओपन करेंगे, a square b square two a b, तो ये हमारे पास आ जाएगा x square minus thirty six x plus three twenty four, और ये आपस में कट जाएंगे, प्लस एक्स फोर आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास डी स्क्वायर आ गया। अब हमने क्या करना है, इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकालना है। ठीक है, डी स्क्वायर का यानी कि डिस्टेंस का, तो ये आ जाएगा two x minus thirty six plus four x cube. इसको पुट करेंगे ज़ीरो के इक्वल, तो ये हमारे पास आ जाएगा four x cube plus two x minus thirty six is equals to zero. अब अगर देखें तो टू आपके पास कॉमन है, तो आ जाएगा two x cube plus x minus, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, एटीन आ जाएगा। अब अगेन ये क्यूब, क्यूब वाली आपके पास इक्वेशन बन गई है। फिर हम इसमें क्या करेंगे, दोबारा हम सिंथेटिक डिवीजन करेंगे। सिंथेटिक डिवीजन के लिए हम क्या करते होते हैं, पॉलिनोमियल बनाते हैं, क्यूब स्क्वायर फिर मिसिंग है, क्यूब के साथ जो कोफिशिएंट है टू, जो चीज़ मिसिंग है उसकी जगह ज़ीरो, एक्स आपके पास वन है, ये आपके पास माइनस एटीन है। ठीक है, ये टर्म्स आपके पास आ गई। अब हम क्या करेंगे, अब हमने वैल्यू चूज़ करनी है कि यहाँ पे हम कौन सी वैल्यू के साथ करें कि हमारे पास यहाँ पे प्लस एटीन आए और ये ज़ीरो बने, ठीक है। या प्लस एटीन आएगा तो ज़ीरो बनेगा। अब देखें ज़रा, अगर तो मैं यहाँ पे लेती हूँ वन तो मुझे पता है टू वन के साथ जितनी दफ़ा मल्टीप्लाई होगा एटीन तो कभी भी नहीं बनेगा। अगर मैं यहाँ पे लेती हूँ माइनस वन, अगेन नहीं बनेगा, मुझे तो प्लस की वैल्यू चाहिए। अच्छा, फिर मैं कौन सी वैल्यू लूँ? जो वैल्यू ले सकते हैं वो आप टू थ्री फोर से ऑनवर्ड ले सकते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, हम प्लस टू से स्टार्ट करते हैं, अगर ना बना तो हम दोबारा ले लेंगे, ठीक है। तो टू से स्टार्ट करते हैं, तो ये पहली वैल्यू तो एज इट इज़ आ गई। टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आ गया, फोर नीचे आ गया। फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एट। एट और वन ऐड होगा तो नाइन आ जाएगा। नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने अभी आपके सामने लिया, ऐसा नहीं है कि मैंने पहले से सोचा हुआ था। तो ये कैंसिल हो गई ज़ीरो। अब एक तो आपके पास x की वैल्यू आ गई टू, बाकी जो आपके पास बचे हैं वो आपके पास टू एक्स स्क्वेयर, ये कांस्टेंट है, ये x की वैल्यू ये स्क्वेयर की, तो ये four x plus nine is equals to zero, ये हमारे पास बन गया। अब हमने चेक करना है कि क्या इसकी फैक्टराइजेशन होती है। इसकी फैक्टराइजेशन नहीं होगी। जब आप इस पर क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाएंगे तो इमेजिनरी रूट आएंगे, ठीक है। तो हम दोबारा इसमें लिखेंगे since its roots are imaginary, तो हम इसको निगलेक्ट कर देंगे। तो x की वैल्यू हमारे पास टू आ गई। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट डेरिवेटिव हम निकाल चुके, अब हम सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे। तो ये हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव था, अब इसका हम सेकंड डेरिवेटिव कैलकुलेट करेंगे। तो ये तो टू आ जाएगा, ये कांस्टेंट ज़ीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर, ठीक है। एक्स की जगह पे वैल्यू पुट कर देंगे, तो जो हमारे पास वैल्यू थी वो क्या आई थी, टू। पुट करेंगे तो हमारे पास जो आंसर बनेगा, टू का स्क्वायर लेके ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, और उसके अलावा हमारे पास इसके साथ क्या है, इनको करेंगे तो ये हमारे पास टोटल फिफ्टी बनेगा। खैर जो भी टोटल बने, हमारा कंसर्न सिर्फ इस चीज़ से है कि ये पॉजिटिव आंसर दे रहा है या नेगेटिव। चूँकि ये ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हम क्या लिखेंगे, hence distance between two points is minimum when x is equals to two, ठीक है। ये लाइन आप यहाँ पे पूरी लिखेंगे, hence distance between two points is minimum when x is equals to two, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वन था, इसमें आप x की जगह पे अपनी x की वैल्यू पुट करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, फाइव। तो हम लिखेंगे hence required point is x y, x की वैल्यू टू आई है, y की फाइव। तो ये वो हमारा पॉइंट है जिसका मिनिमम डिस्टेंस है, जो पॉइंट उसने गिवन दिया उसके साथ। इसके साथ ही हमारी according to the smart syllabus punjab board 2.10 जो है कंप्लीट होती है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियोस के साथ अगली वीडियो में मिलेंगे। खुदा हाफिज़।